हलो सो आप सब कस्वागत है हमारी यूटीब चैनल भारतियार पार्टेल में तो मैं आज बनाने वाले हूँ दाल डूकली सबसे पहले मैंने कुकर चड़ा दिया कुकर में हम दो थी ग्लास पानी डालेंगे थोड़ा अल्दी पाउडर डालेंगे और नमक डालेंगे दाल यान पाउट् in दालबध और ओएल डाल लायके चैनल में मैंने दाल लीए एक कटोरी एक कटोरी दाल लुए उसको कुकर में डाल दिया वा कुकर थीन सिटी ने तक बन कर देंगаться हम लजून काट लेंगे और हरी मिट लेंगे तीन चार हमें हरी मिट लेनी बिल्कुल wykon थीकई वाली तब ही हमारी टाल डूकली खाने में टेस्टी लगेगी यह दाल डोकली खाने के लिए बहुत हेल्दी होती यह वेसे भी आम दाल चावल खाते ही तो एक बार यह वेसी दाल डोकली बना के जरूर देखना बिल्कुल सिंपल रेसिपी है ज्यादा टाइम नहीं लगता एक तमाटर भी मेंने काटा है और अभी थोड़ा सा आटा लगा दाल डोकली के लिए सबसे पहले हम थोड़ा नमक डालेंगे ऐल डालेंगे उसमें थोड़ा पाने आड कर देंगे और एक कटोरी गेव काटा लेंगे उसको अच्छी तरह बेल लेना है आटा हमें टाइट बेलना है हमारी दाल भी अभी तीन सीटी होने के बाद बिल्कुल पक दीए अभी इसको अच्छी तरह से दाल को पेस्ट बना लेंगे थोड़ा इसमें पाने आड करेंगे हमें दाल बिल्कुल पतली करने हैं क्योंकि दाल डोकली पकाने के लिए हमें पानी जयदा चाहिए अभी हम आटे का एक गोल लेंगे और थोड़ा नीचे आउयल डा पतला बेलने के बाद अब इसको छोटे-चोटे स्पीस में कट कर लेंगे आप आपको जैसे पसंदो आप डीजाइन बना सकते हो कुछ भी ऐसे मैंने कट किया है आप देख लो बिल्कुल पतला बेलना है ज्यादा मोटा नहीं रखना नहीं तो पकने में टाइम लगेगा मैं तो अब आप अब कटोरी रख दीगे गैस में कटोरी घरम होने के बाद हम ओएल डालेंगे ओईल थोड़ा जैदा डालना है अब हम सड़ता डालेंगे थोड़ी से मैंने कड़ी पता लसून तामाटर हर इमर्च अब कुछ लिए लिए और थोड़ा जीरा एड़ लसुन डाल देंगे जो हमने हमने टामाटर और इमिड्च काट के रखी थी वह भी हम डाल देंगे अभी अच्छे सी इसको पकाना है आप तड़का बना के सीधा कुकर में भी डाल सकते हो मैं कटोरी में डाल डुकली बनाने वाली हो आप कड़ाई में बनाओ चूले पे बनाओ इसका टेस्ट बहुत बढ़ता है थोड़ा नमक डालेंगे नमक हमने पहले भी डाल में डाला था अभी हमारे दाल है वह हम एड़ कर देंगे और हमें पानी ज़्यादा डालना है अभी हम एक एक करके दाल डॉकलीस में एड़ करेंगे हमारे दाल दुलकी बनके तहरे अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब चाहिए